बंगाल की खाड़ी में बने समुद्री चक्रवात बुलबुल ने रविवार तड़के पड़ोसी देश बांग्लादेश के साथ ही साथ भारत के दो राज्य पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के तटीय इलाकों पर भी कहर बरपाया।
कोलकाता एयरपोर्ट को एहतियातन 12 घंटे के लिए बंद कर दिया गया था। शनिवार आधी रात चक्रवात बुलबुल के चौबीस परगना जिले में हिट करने की वजह से रविवार सुबह कोलकाता एयरपोर्ट से विभिन्न विमान संचालन एक बार फिर शुरू हो गया। अब तक इस समुद्री तूफान की वजह से भारत में तीन लोगों की जान जा चुकी है, जबकि हजारों लोग बेघर हो चुके हैं।